नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी लोगों का स्वागत है हमारे इस YouTube चैनल MasterJi पे। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 25 पैसे के इस तरह के गेंडे वाले सिक्कों के बारे में। इन सिक्कों में आते हैं काफी सारे कीमती और रेयर सिक्के, जिनके बारे में आप लोगों को शायद ही अब तक पता हो। तो आज हम इन्हीं सिक्कों की पूरी जानकारी आप लोगों को देने वाले हैं। इसके साथ ही मैं आप लोगों को यहाँ पर दिखाने वाला हूँ इसी तरह के एक सिक्कों का पूरा लॉट, जिसको मैंने हाल ही में एक डीलर से खरीदा है। तो ये पूरा 500 सिक्कों का लॉट मुझे कितने में पड़ा है, इसकी भी पूरी जानकारी आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को देने वाला हूं। तो इस वीडियो को आप लोग बिना स्किप किए पूरा अंत तक जरूर देखिएगा। तो चलिए बिना कोई टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। तो दोस्तों, यहाँ पर अगर हम बात करें 25 पैसे के इस तरह के Stainless steel के सिक्कों की, तो इनकी शुरुआत होती है 1988 से और इनको आखिरी बार जारी किया गया था 2002 में। तो फेरेटिक Stainless steel से बने हुए ये सिक्के होते हैं 2.85 ग्राम के, वहीं इनका साइज होता है 19 mm का। तो इन सिक्कों के डिजाइन की बात करें तो यहाँ पर Obverse साइड पर सबसे ऊपर की तरफ बना हुआ है अशोक स्तंभ का चित्र, जिसके नीचे बहुत ही महीन अक्षरों में लिखा हुआ है सत्यमेव जयते। इसके दोनों तरफ लिखा हुआ है भारत और INDIA, वहीं नीचे की तरफ है 25 पैसे। तो इस सिक्के के दूसरी साइड पर आप लोगों को बीच में देखने को मिलता है एक बड़ा सा राइनोसोरस का चित्र, जिसको हम हिंदी में गेंडे के नाम से जानते हैं। वहीं इस सिक्के का मिंटिंग ईयर और इसका मिंट मार्क इसके ही ऊपर बना हुआ है। तो यहाँ पर मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा कि इस तरह के सिक्कों को बनाया गया था भारत की चार अलग अलग मिंटों से, जिसमें थी बॉम्बे, कैलकाटा, हैदराबाद और नोएडा की मिंटें। तो इनके जो मिंट मार्क्स होते हैं वो आप लोग अभी अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। इसके अलावा इस सिक्के को 1988 में एक विदेशी मिंट से भी जारी किया गया था और वो विदेशी मिंट थी कनाडा की ओटावा मिंट। तो ओटावा की इस मिंट का जो मिंट मार्क होता है वो है C. तो इस मार्क से आप लोग कंफ्यूज मत हो जाइएगा कि ये सिक्के कैलकाटा मिंट के हैं, क्योंकि कैलकाटा मिंट के सिक्कों पर कोई भी मिंट मार्क नहीं होता है। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं और मैं आप लोगों को दिखाता हूं कि मैंने कौन से सिक्के कितने रुपए में खरीदे हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर जो आप लोग सिक्के देख रहे हैं, ये सिक्के मैंने अभी-अभी ही खरीदे हैं। हालांकि इस तरह के सारे सिक्के रेयर की कैटेगरी में नहीं आते हैं और ऐसे कॉमन सिक्के ज्यादातर लॉट्स में बेचे जाते हैं। लॉट्स का मतलब होता है कि एक साथ काफी ज्यादा सिक्के। जैसे कि मैंने जो यहाँ पर सिक्के खरीदे हैं वो है ये 500 सिक्कों का एक पूरा लॉट। तो दोस्तों, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि मेरे पास यहाँ पर हर एक ईयर और काफी सारी अलग-अलग मिंट्स के सिक्के हैं। इनमें से ज्यादातर सिक्के कॉमन की कैटेगरी में ही आते हैं और 500 सिक्कों का ये जो लॉट है ये मैंने खरीदा है एक सौ रुपए में। यानी कि ऐसे एक सिक्के की कीमत की बात करें तो ये मुझे पड़ा है पैंतीस पैसे का, यानी कि इसकी जो फेस वैल्यू है वो है पच्चीस पैसे और मैंने ऐसे हर सिक्के को दस पैसे ऊपर में खरीदा है, जो कि एक काफी अच्छी डील मानी जा सकती है। हालांकि दोस्तों इस तरह के 25 पैसे के गेंडे वाले सिक्कों में कुछ सिक्के स्केयर और रेयर की कैटेगरी में भी आते हैं, जैसे कि अगर आपको उन्नीस सौ तिरानवे के सिक्के मिल जाएं तो उनमें हैदराबाद मिंट का सिक्का आपको दो हजार रुपए तक दिला सकता है, लेकिन वो सिक्का होना चाहिए यूएनसी कंडीशन में। वहीं उन्नीस सौ तिरानवे के ही बॉम्बे और कैलकाटा मिंट के सिक्के भी आपको यूएनसी कंडीशन में लगभग दो सौ दो सौ रुपए दिला सकते हैं और उन्नीस सौ बानवे के कैलकाटा और हैदराबाद मिंट के सिक्के भी लगभग आपको यूएनसी कंडीशन में सौ सौ रुपए तक दिला सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर उन्नीस सौ सत्तानवे के कैलकाटा और हैदराबाद मिंट के सिक्के भी स्केयर की कैटेगरी में ही आते हैं। इन दोनों सिक्कों की कीमतें भी आज के समय में यूएनसी कंडीशन में चल रही हैं तकरीबन पचास रुपए से पचहत्तर रुपए के बीच में। और यहाँ पर एक और स्केयर सिक्का है जो कि है उन्नीस सौ अट्ठासी का, जिसकी मिंट है कैलकाटा। तो कैलकाटा मिंट से बना हुआ उन्नीस सौ अट्ठासी का ये सिक्का अगर आपको यूएनसी कंडीशन में मिल जाता है तो इसकी भी कीमत चल रही है तकरीबन तीस रुपए से पचास रुपए के बीच में। तो इन सिक्कों के अलावा इस तरह के गेंडे वाले सिक्कों में कोई भी सिक्के रेयर या स्केयर की कैटेगरी में नहीं आते हैं, जब तक कि उन सिक्कों में कोई एरर ना हो या फिर वो सिक्का कोई पैटर्न या एक्सपेरिमेंटल कॉइन ना हो, क्योंकि आज से लगभग पाँच साल पहले मुंबई के तोड़ी वाला ऑक्शन में एक पैटर्न सेट बेचा गया था, जिसमें ऐसा ही एक पच्चीस पैसे का पैटर्न कॉइन था जिस पर कि इसी तरह का गेंडे का चित्र बना हुआ था। तो इस सिक्के की सबसे बड़ी खासियत ये थी कि ये सिक्का था उन्नीस सौ छियासी का, यानी कि उन्नीस सौ अट्ठासी में इस तरह के कॉमन सर्कुलेशन के सिक्कों के आने से पहले उन्नीस सौ छियासी में इस तरह के सिक्कों का पैटर्न तैयार कर लिया गया था। तो ये जो पूरा चार सिक्कों का पैटर्न सेट था इसको बेचा गया था पांच लाख बीस हजार रुपए की कीमत में। इसी तरह से कुछ और भी स्केयर सिक्के हैं जिनकी जानकारियां मैंने आपको पहले भी इस वाली वीडियो में आपको दी थी। तो अगर आप इन सिक्कों के बारे में और भी ज्यादा जानकारी लेना चाहते हैं तो ऊपर आई बटन में आपको एक और वीडियो मिल जाएगी। मगर दोस्तों आज की इस वीडियो का जो बनाने का मकसद था वो था आपको इस तरह के कॉमन सिक्कों के बारे में बताना, यानी कि आप में से ऐसे काफी सारे लोग होंगे जो इन सिक्कों को हजारों या लाखों का समझते होंगे, क्योंकि हो सकता है आपने यूट्यूब पर कोई फेक वीडियो देखी हो जहां पर इन कॉमन सिक्कों को कीमती बताया जा रहा होगा। लेकिन दोस्तों ऐसी फेक वीडियो सिर्फ व्यूज पाने के लिए ही बनाई जाती हैं और उनका सच्चाई से कोई भी वास्ता नहीं होता है। तो आप उस तरह की फर्जी वीडियोस के चक्कर में बिल्कुल भी ना पड़ें, नहीं तो आपके समय और पैसे दोनों का नुकसान होगा। तो I hope कि आप लोग इस तरह के सिक्कों के बारे में जानकर काफी कुछ नया सीख पाए होंगे। तो अगर आपको आज की ये वीडियो पसंद आई हो तो आप इसे लाइक जरूर कीजिएगा और इसको अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप और फेसबुक पर जरूर शेयर कीजिएगा, जिससे कि ज्यादा से ज्यादा लोगों को सच्चाई का पता चल पाए। और इसी तरह की सच्ची वीडियोस को आगे भी पाने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके उस बेल बटन को ऑल पे सेलेक्ट कर लीजिएगा। तो आज की हमारी इस वीडियो में इतना ही और आप सभी लोग खुश रहें, सेफ रहें और सलामत रहें।